Welcome to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी, काफ़ी खस्ता और बिल्कुल परतेदार patties की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इस रेसिपी को बनाना बिल्कुल आसान है, आप इसे पाँच मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं और यकीन मानिए काफ़ी टेस्टी है। तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, वीडियो को एंड तक देखें। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। खस्ता पेटिस बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका डो लगा के करेंगे तैयार। तो इसके लिए एक बोल में ऐड करेंगे दो कप मैदा, साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून नमक, टू टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे घी। घी मैंने इसमें मोइन के लिए ऐड किया है और इसी से हमारी जो patties होती है काफ़ी खस्ता बनती है, तो घी इसमें ज़रूर ऐड करें। अगर आप चाहें तो घी की जगह ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घी ऐड करने के बाद अब हम इस तरह से हाथों से रगड़ते हुए अच्छी तरह से करेंगे इसे मिक्स। मिक्स करने के बाद आप देख रहे हो जैसे मैं इसे मुट्ठी से इकट्ठा कर रही हूँ, नहीं बिल्कुल परफेक्ट इसमें मुट्ठी बन रही है, यानी कि बिल्कुल परफेक्ट इसमें मोइन है। मोइन अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी और मैंने इसमें गुनगुने पानी का इस्तेमाल किया है। इससे क्या होगा ना, जो आपका डो है बिल्कुल सॉफ्ट बनेगा और बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो थोड़ा सा इसमें गुनगुना पानी डालें और बिल्कुल हाथों से अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इसका एक बिल्कुल सॉफ्ट डो लगा के तैयार कर ले। और ये लीजिए मैंने इसका बिल्कुल एक सॉफ्ट डो लगा के कर लिया तैयार। डो रेडी करने के बाद अब हम इसे ढक कर रख देंगे 10 मिनट के लिए। तब तक हम इसकी स्टफिंग बना के करेंगे तैयार। स्टफिंग बनाने के लिए अब हम लेंगे एक कढ़ाई और इसमें ऐड करेंगे वन टेबलस्पून ऑयल। ऑयल गर्म होने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे जीरा, वन पिंच इसमें ऐड कर देंगे हींग। हींग से काफी अच्छा टेस्ट आता है। हाफ टी स्पून इसमें ऐड करेंगे सौंफ, हाफ टी स्पून इसमें ऐड कर देंगे बारीक चॉप की हुई अदरक, दो से तीन बारीक चॉप की हुई हरी मिर्ची ऐड करेंगे। और अब हम अच्छी तरह से कर लेंगे इसे सौटे। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे तीन उबले हुए आलू। आलू को मैंने हाथों से अच्छी तरह से मैश करके इसमें ऐड किया है। आलू ऐड करने के बाद अब हम चलाते हुए अच्छी तरह से कर लेंगे इसे मिक्स। और अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। मसालों में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून इसमें ऐड करेंगे red chilli powder, half teaspoon अमचूर पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर दें नमक। सभी मसाले डालने के बाद अब हम चलाते हुए अच्छी तरह से इसे पकाएंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे। अच्छी तरह से पकाने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया और फिर से अच्छी तरह से कर लेंगे इसे मिक्स। और ये लीजिए हमारी स्टफिंग बनके हो गई है तैयार। डो को भी 10 मिनट हो चुके हैं रखे हुए। तो अब हम क्या करेंगे, एक बार हाथों से अच्छी तरह से इसे मसल लेंगे ताकि बिल्कुल अच्छी तरह से चिकना हो जाए। और अब हम इसकी बनाएंगे पेड़ी। जैसे हम रोटी के लिए पेड़ी बनाते हैं तो उसी तरह से इसकी पेड़ी बना के तैयार करें। पेड़ी बनाने के बाद अब हम इसे बेल लेंगे। हमें इसे मोटा नहीं बेलना है, बिल्कुल पतला सा इसे बेल ले। जैसे आप रोटी बनाते हैं तो उसी तरह से इसे बिल्कुल पतला बेल ले। और ये लीजिए हमने इसे बिल्कुल पतला बेल लिया, आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं। पेड़ी बेलने के बाद अब हम कर लेंगे इसे कट। जिस तरह से मैं इसे चारों तरफ से कट कर रही हूँ ना, तो इसी तरह से इसे कट कर ले। किनारे कट करने के बाद अब हम इसे कर लेंगे चार भागों में इस तरह से कट। जिस तरह से मैं इसे कट करें ना, तो इसी तरह से आप इसे कट कर ले।
चार भागों में इस तरह से कट करने के बाद अब हम एक भाग पे लगा देंगे थोड़ा सा घी। घी लगाने के बाद थोड़ा सा इस पे मैदा छिड़क दे इस तरह से। मैदा छिड़कने के बाद अब हम लेंगे दूसरा पार्ट और इस पे अच्छी तरह से इसे सेट करेंगे। फिर से इस पे लगा देंगे थोड़ा सा घी और फिर से थोड़ा सा इस पे मैदा छिड़क दे। इसी तरह से हमने तीसरे पार्ट को लेना है और इस पर अच्छी तरह से करना है इसे सेट। और अब हम इस पर भी पहले की तरह लगा देंगे थोड़ा सा घी। घी लगाने के बाद अब हम थोड़ा सा इस पर मैदा छिड़केंगे और अब हम जो फोर्थ पार्ट है वो भी हम इस पर रख देंगे। सभी पार्ट को ऊपर नीचे सेट करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इस तरह से बेल लेंगे। ध्यान रहे इस पर ज़्यादा दाब ना दे, बिल्कुल हल्के हाथों से इसे बेल ले और जितना मैंने इसे बेला है ना तो इसी तरह से आप थोड़ा सा इसे बेल ले। बेलने के बाद अब हम इस पर रख देंगे स्टफिंग। स्टफिंग रखने के बाद अब हम इसके किनारों पे लगाएँगे मैदा और घी का पेस्ट। मैंने घी और मैदे को थोड़ा सा मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद अब मैं इस तरह से इसके किनारों पे लगा रही हूँ और इसी तरह से मैदा और घी के पेस्ट को आप इसके किनारों पे लगा दें। किनारों पे लगाने के बाद जिस तरह से मैं इसके एक किनारे को उठा के दूसरे किनारे पे सेट कर रही हूँ तो इसी तरह से इसे चिपका दे। किनारे चिपकाने के बाद ये लीजिए हमारी patties रेडी हो गई है। इसी तरह से हमने बाकी की patties भी रेडी करनी है। इस तरह से patties बनाने के बाद अब हम कर लेंगे इन्हें फ्राई। मैं इसे डीप फ्राई कर रही हूँ। अगर आप चाहे तो इसमें OTG में बेक भी कर सकते हैं आप इसे। patties को फ्राई करते समय एक बात का ध्यान रखिए, ना ही ऑयल हमारा बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए और ना ही बिल्कुल ठंडा होना चाहिए। आप देख रहे हो बिल्कुल हल्का सा ही हमारा ऑयल गर्म है। इससे क्या होगा ना, बिल्कुल अच्छी तरह से इसकी परतें खुल जाएगी और बिल्कुल परफेक्ट हमारी patties बनके तैयार होगी। और अब हम इसे उलटते पुलटते हुए अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे जब तक इसका गोल्डन क्रिस्पी कलर ना आ जाए। और ये लीजिए उलटते पुलटते हुए बिल्कुल अच्छी तरह से हमने कर लिया इन्हें फ्राई। आप देख सकते हैं इसका गोल्डन क्रिस्पी कलर आ चुका है और बिल्कुल परफेक्ट ये patties बन के तैयार हुई है। सभी परतें इसके खुल चुकी है। अच्छी तरह से फ्राई करने के बाद अब हम इन्हें निकालेंगे एक प्लेट में। आप देख सकते हो हमारी जो patties है काफ़ी खस्ता और काफ़ी परतेदार बन के तैयार हुई है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूले। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली मेरी हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये देखिए बिल्कुल खस्ता और काफ़ी टेस्टी है। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे एक new recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।